लॉक्डाउन के दुरान शराब दसकर नशा बेचने के लिए हर हतकंडे को आज़मा रही है। सबसे हैरानी की बात ये है कि ये शराब इस तसकर ने अपने घर पर ही बनाई थी। पकड़े गे आरूपी की पहचान रमेश कुमार पुत्र दासराम निवासी बडेरी के रूप में की गई है। दाम पर बेचता था। उन्होंने बदाया कि इस बात की पूरी जाच की जा रही है कि शराब बनाने के लिए ये सामान उसे कहां से मिला और कौन-कौन उसके साथ मिला हुआ है। इस दुरान एकसाइस की टीम भी मौके पर पहुची और इसकी जाच की। सामा पुलिस ने मामला दर्ज कर कारवाई शुरू कर दी है। हमें पिछले कोई तक्रीबर एक हफते से शिकायत मिल रही थी कि बधेरी लाके में एक शक्स है जिसका नाव रमेश कुमार सानाव दास नाम है। वो अपने तरीके से बिलकुल अंग्रेजी शिराब की तर्द पे शिराब करता है और लोगों को बेच रहा है। इस शिकायत पे काम करते हुए पाना पलेश सांभा से कारवेव अमल लाते हुए इसके उपर रेड किया गया। और तलाशी बाम लाने पर इसके घर से और इसकी तवील से बारा बोतल शिराब जो बिलकुल सही तरीके से देखने से भी और उसकी जो शकल सुरत सब बिलकुल अग्रेजी शिराब की जैसी बनाई हुई इसने खुद बनाई हुई तयार की की हुई बरामद हुई तो द्रय श्राब रनने का थरीका वहां से सिखा हुआ था तक्रिबर 12 साल पहले ये किसी आपने मसला की वज़ा से वहां से काम शोड़ चुका हुआ था चूंकि अब श्राब जो है वो कहीं भी दस्याब अबेलेवल ना है मार्केट में तो उसका फाइदा उठाते हुए उस चीज को द्यान में रखते हुए इसमें ये शराब रनाना जो होते है शुरू की और लोगों में वेचना शुरू की तो इसकी जो इससे हमें ब्राम्द हुआ है उसमें बोटल से हैं खाली जो डकन होते हैं जो उनको डकन को सील करने का प्रीका है Bureau Report The Earth News